आप देख रहे हैं JK News Today और मैं हूं रमन सैनी। और इस समय की एक बड़ी और दुखद खबर है वो पुंछ से आ रही है, जहां पर सेना का एक वाहन आग की चपेट में आया है। अब आग कैसे लगी है वह उस वाहन में, इसका अभी तक पता नहीं चल पाया। हालांकि जांच जरूर की जा रही है इसको लेकर, लेकिन दुखद खबर इसमें यह है कि करीबन तीन से चार आर्मी के जवान जो हैं इसमें जिनको झुलसने की वजह से काफ़ी गंभीर रूप से वो घायल हुए हैं और जिनमें से जानकारी मिल रही है कि शायद तीन से चार लोगों की जान जो है इस हादसे में गई है। हालांकि आधिकारिक पुष्टि अभी इस बात की नहीं हुई है, ना ही सेना ने अभी तक इस पर कोई अपना आधिकारिक बयान जारी किया है। लेकिन जो हमारे सूत्र हैं वो साफ तौर पर बता रहे हैं कि अचानक जब आप सुरनकोट से मेंढर की तरफ आते हैं तो तोता गली एक जगह पड़ती है, वहां पर ये आर्मी का जवान, आर्मी का वाहन जो है वहां से गुजर रहा था, एक ट्रक जिसमें भारतीय सेना के जवान बैठे हुए थे और अचानक इस वाहन के अंदर आग लगी और आग इतनी भीषण थी जिसे लोगों ने बुझाने की कोशिश की लेकिन उसमें असमर्थ रहे। किस तरीके की आग थी वो मैं आपको दिखाना चाहूंगा। ये आप तस्वीरों में देखेंगे तो किस तरीके से एकदम से जो आग लगी है और आग ने पूरी गाड़ी को, पूरे वाहन को अपनी चपेट में ले लिया है। इससे आप साफ अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी जल्दी और कितनी तीव्र तरीके से ये आग, इस आग ने पूरी की पूरी गाड़ी को अपनी चपेट में ले लिया। और जैसे ही इसकी जानकारी मिली, आनन फानन में सेना के बाकी जवान जो हैं वहां पर पहुंचे। मौसम खराब चल रहा था, हालांकि आर्मी के एक कुछ अधिकारियों से जो हमारी बातचीत हुई है उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि शायद ये हो सकता है कि खराब मौसम में लाइटनिंग यानी कि बिजली गिरने की वजह से ये हादसा हुआ हो। लेकिन अब ये हादसा किन वजहों से हुआ है, क्योंकि अगर नॉर्मली गाड़ी के इंजन में कोई प्रॉब्लम होता, वहां पर आग लगती तो उसे बुझाया जा सकता था और उससे आर्मी के जवान जो हैं उस आग को भांपते ही नीचे उतर सकते थे। लेकिन ये आग इतनी तेजी से लगी है कि आर्मी के जवानों को ट्रक से नीचे कूदने का मौका तक नहीं मिला। इसको लेकर जो है वो एक असमंजस की स्थिति बनी हुई है और नहीं कहीं ना कहीं शक भी गहरा रहा है कि कहीं कोई किसी तरीके का कोई आतंकी आ, कोई कड़ी तो इसके साथ नहीं जुड़ी है। हालांकि जांच अभी जरूर की जा रही है, <coughs> माफ कीजिएगा, जांच जरूरी की जा रही है क्योंकि जिस तरीके से यह हादसा सामने आया है अपने आप में काफ़ी बड़ा हादसा है और अपने आप में काफ़ी दुखद हादसा यह है, क्योंकि तीन से चार जवान जो हैं जिन्होंने अपनी जान इस हादसे में गंवाई है और फिलहाल उस आग पर काबू पा लिया गया है सेना के जवानों के माध्यम से और उनके सभी जो इंजर्ड थे और सभी जो मृतक जवान हैं उनके शवों को हॉस्पिटल ले जाया गया है, जहां पर फिलहाल पोस्टमार्टम का काम किया जा रहा है। लेकिन अभी भी इंतजार है कि सेना का एक औपचारिक आधिकारिक बयान जो है वो सामने आए, जिसमें खुलकर ये पता लग पाए कि आखिरकार ये हादसा हुआ कैसे और अगर हादसा हुआ है तो इस हादसे के पीछे की वजह क्या थी। क्या ये हादसा जो हुआ है वो सीधे तौर पर बिजली गिरने का एक हादसा है या इसमें कुछ कहीं कोई तकनीकी खामियां थी जिसकी वजह से ये आग लगी है। लेकिन कारण कुछ भी रहा हो, लेकिन इसमें तीन से चार जवान जो हैं, जिसमें हमारे भारतीय सेना के जवान जिन्होंने अपनी जान गंवाई है और अब इस पूरे मामले की जांच जो है वो की जा रही है।